सादर प्रणाम सभी को, मैं नीरजा चौधरी एक बार फिर आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन करती हूँ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे आधुनिक भारत, हम इतिहास में पढ़ रहे थे, आधुनिक भारत की ही बात करेंगे। और पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था हैदर अली के विषय में और हमने जाना था वारेन हेस्टिंग्स के विषय में। हमने ये जाना था कि जब हेस्टिंग्स को भारत भेजा जाता है तो उस समय हेस्टिंग्स के सामने क्या क्या समस्याएँ होती हैं, उन समस्याओं के विषय में हमने संक्षिप्त रूप में डिस्कस किया था, यानी कि उन प्रमुख समस्याओं को जाना था, जिन समस्याओं से निपट के हेस्टिंग्स को भारत के अंदर जो अंग्रेज़ी साम्राज्य की स्थापना हो चुकी है, उस अंग्रेज़ी साम्राज्य को बनाए रखने के लिए कुछ प्रयास करने थे। अब ये हेस्टिंग्स के हाथ में था कि किस तरीके से यहाँ पर जो अंग्रेज़ी प्रभुत्व है वो बनाए रखा जा सके और जनता के बीच जो आक्रोश है उस आक्रोश को खत्म किया जा सके। तो हमने उनसे जब भारत के भीतर वो प्रवेश करता है तो उस समय जो उसके सामने प्रमुख कठिनाइयाँ होती हैं उनके विषय में डिस्कस कर लिया था। अब बात करते हैं जो वॉरेन हेस्टिंग्स हैं, उन कठिनाइयों से निजात पाने के लिए कुछ सुधारात्मक प्रयास करते हैं। तो कुछ सुधारात्मक प्रयास हेस्टिंग्स के द्वारा जो किए जाते हैं, यानी कि उन्हें वॉरेन हेस्टिंग्स के सुधार के नाम से भी जाना जाता है तो सबसे पहला काम क्या किया था? द्वैध शासन से संबंधित किया था, यानी कि द्वैध शासन का अंत किया था। द्वैध शासन का अंत किया था, ठीक है? देखिए कई सारे प्रशासकीय निर्णय इस संदर्भ में लिए गए थे। अगर हम इसे डिटेल में बात करें तो डिटेल में कुछ बिंदुओं के अंतर्गत हम इसे समझ लेते हैं, क्योंकि हम संक्षिप्त रूप में जान ही चुके जब वॉरेन हेस्टिंग्स को यहाँ पर भारत भेजा जाता है तो उस समय द्वैध शासन की वजह से बंगाल की स्थिति बहुत ज़्यादा बिगड़ चुकी है। तो हेस्टिंग्स ने आके सबसे पहले द्वैध शासन की समाप्ति की घोषणा की थी, उसे समाप्त किया था। लेकिन उस समय कुछ अलग तरीके से कुछ प्रशासकीय परिवर्तन किए गए थे। उन प्रशासकीय परिवर्तनों के संदर्भ में हम यहाँ पर जान लेते हैं। देखिए क्या है कि बंगाल में द्वैध शासन का अंत हो गया, जो अभी हमने शुरू में कहा। तो मोहम्मद रजा खां और सिताब राय को नायब नाजिमों के पद से भी वहाँ पर हटा दिया गया, क्योंकि वही पद पे वो कार्य कर रहे थे, और उन पर गबन का और महाभियोग लगा दिया गया, यानी कि गबन का लगा, गबन का आरोप किया गया और उन पर महाभियोग लगाने के बाद उन पर एक मुकदमा दायर कर दिया गया, यानी कि उन पर मुकदमा चलाया गया। हालाँकि ऐसा हुआ कि बाद में उन दोनों को निर्दोष पाया गया और उनको फ्री कर दिया गया, यानी कि वहाँ से जो मुकदमा था उससे फ्री हो गए, यानी कि छूट गए वो।
अब क्या होता है, जो दीवानी का कार्य था, यानी कि वॉरेन हेस्टिंग्स ने दीवानी का कार्य कंपनी को सौंप दिया। जो दीवानी का कार्य था वो सौंप दिया कंपनी को। तो इस तरीके से यहाँ पर जो कंपनी है, कंपनी दीवानी के रूप में काम करना शुरू कर चुकी है। तो यहाँ पर जो काम किया जा रहा है, अब कंपनी के द्वारा दीवानी के रूप में काम किया जा रहा है। तीसरा यहाँ पर जो प्रशासकीय परिवर्तन किया गया था, यहाँ पर जो मालगुजारी थी, जो मालगुजारी वसूल करनी थी, तो जो अंग्रेज़ अधिकारी वहाँ पर रखे गए थे, तो इसने क्या काम किया, हर ज़िले में मालगुजारी वसूल करने के लिए अंग्रेज़ कलेक्टर की यहाँ पर नियुक्ति कर दी थी। इस अंग्रेज़ कलेक्टर का काम था मालगुजारी को वसूल करना, उसका अंकन करना, यानी कि पूरा लेजर मेंटेन करना, डाटा मेंटेन करना और कंपनी को वो रकम मुहैया कराना। चौथा यहाँ पर क्या था, जो नवाब को था, क्योंकि जब सारी व्यवस्था अंग्रेज़ों के हाथ में आ गई तो अब नवाब मतलब शासक का कोई रोल नहीं रह जाता। तो जो नवाब था, उस नवाब को शासन संबंधी सभी कार्यों से मुक्त कर दिया गया था, यानी कि अब उसके अंडर में किसी भी तरीके का कोई शासन संबंधी कार्य नहीं था। और उसके बदले में उसको क्या दे दिया गया था, पेंशन भी बत्तीस लाख जो दी तय की गई थी वो पेंशन घटा दी गई थी और वो पेंशन आधी कर दी गई और पेंशन कर दी गई सोलह लाख, क्योंकि तर्क यहाँ पर यह दिया गया था कि अब आपके ऊपर कोई कार्यभार नहीं है, इसलिए आपकी ये पेंशन यहाँ पर कम की जाती है और बत्तीस लाख से ये पेंशन कर दी गई थी सोलह लाख। अब मुर्शिदाबाद में थे राजकोष, ठीक, तो राजकोष हटा दिया गया है मुर्शिदाबाद से और यहाँ से हटाने के बाद इसे स्थापित कर दिया गया था कलकत्ता में, ठीक है। फिर बंगाल में जो भी अल्प वयस्क नवाब थे, तो अल्प वयस्क नवाब की संरक्षिका थी मीर जाफर की विधवा यानी कि मुन्नी बेगम। मुन्नी बेगम को यहाँ पर अल्पवयस्क जो नवाब है उसका संरक्षक नियुक्त कर दिया गया है और नंद कुमार के जो पुत्र हैं गुरुदास, गुरुदास को उसका प्रबंधक बना दिया गया है। तो यहाँ पर ये दो परिवर्तन किए गए। उसमें जो अवैतनिक पद हैं, कुछ इस तरीके के वैतनिक पद भी थे जिनमें कुछ कार्य विशेष नहीं होता था, तो कुछ अनावश्यक तरीके से जो पद जेनरेट किए गए थे उन अनावश्यक वैतनिक पदों को भी हेस्टिंग्स ने समाप्त कर दिया था, ठीक है। अब क्या होता है, ये तो था कि जो वहाँ पर द्वैध शासन संबंधी जो प्रशासकीय सुधार किए गए थे वो, जैसे पढ़ाई हमने मालगुजारी के लिए उसने ज़िले में अंग्रेज़ कलेक्टर रख दिया, नवाब के जो शासन संबंधी कार्य थे उनसे मुक्ति दे दी गई, पेंशन कम कर दी गई, अनावश्यक वैतनिक पद जो थे उन्हें समाप्त कर दिया गया। अब बात करते हैं जो व्यापार में जो अनियमितता थी, तो उस व्यापारिक अनियमितता को सुधारने के लिए क्या व्यापारिक सुधार किए गए।
देखिए, नमक, पान, तंबाकू है, सुपारी है, इसके अलावा जो भी अन्य वस्तुएँ थी, उन सभी पर भारतीयों और अंग्रेज़ व्यापारियों के लिए एक कर निर्धारित कर दिया गया और वो कर था ढाई प्रतिशत चुंगी देना। ये निश्चित था। अब जो लोग नमक, पान, तंबाकू या सुपारी या इससे संबंधित अन्य वस्तुओं का उत्पादन कर रहे हैं, अब वो चाहे भारतीय है और चाहे अंग्रेज़ है, उसे चुंगी देनी ही पड़ेगी। तो यहाँ ये उसने यहाँ पर निर्धारित कर दिया था। फिर इसके बाद क्या किया था, हालाँकि चुंगी की जो रकम थी थोड़ी सी कमी आ गई थी, पहले चुंगी की रकम बढ़ी हुई थी, लेकिन इसने उसको निश्चित कर दिया ढाई प्रतिशत पे। दूसरा काम इसने यहाँ पर यह किया था कि जो चौकियाँ हैं उन चौकियों का अंत कर दिया था। जमींदारों ने बहुत सारे स्थानों पर चौकियों की स्थापना कर रखी थी, तो जो व्यापारिक माल को लाने ले जाने में बार बार कोई ना कोई बाधा उत्पन्न करते थे, रुकावटें उत्पन्न करते थे, तो जिस वजह से यहाँ पर भ्रष्टाचार फैल गया था इन चौकियों पर। तो हेस्टिंग्स ने क्या किया, उनको तोड़ दिया और केवल पाँच स्थानों पर चौकियों का निर्माण किया, यानी कि पाँच स्थानों पर चुंगी घर खोल दिए गए। अगर हम इसे ये कहें तो ज़्यादा बेहतर है। एक था यहाँ पर कलकत्ता, हुगली, मुर्शिदाबाद मुर्शिदाबाद, ढाका और पटना। इन पाँच स्थानों पर चुंगी घर खोल दिए गए थे और जो चौकियाँ थीं वो चौकियाँ यहाँ पर उसके द्वारा समाप्त कर दी गई थी। तो जिससे जो व्यापार में जो रुकावटें आती थीं, जो जमींदारों के द्वारा बार बार परेशान किया जाता था, उन रुकावटों को यहाँ पर अंकुश लगा। फिर बैंकों की स्थापना की गई थी वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा। बैंक स्थापना, देखो व्यापार करना है तो आर्थिक सुविधाएँ चाहिए ही चाहिए। अब जब आर्थिक सुविधाएँ चाहिए तो उन आर्थिक सुविधाओं के लिए यहाँ पर बैंक होना ज़रूरी है। तो कलकत्ता में एक बैंक की स्थापना की गई थी, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हेस्टिंग्स के द्वारा कलकत्ता में एक बैंक की स्थापना की गई थी। दूसरा क्या था, जो हमने पढ़ा था कि अंग्रेज़ जो होते थे साइन किया हुआ लेटर उनके पास होता था, जिस वजह से वो चुंगी नहीं देते थे और फिर ये भारतीय व्यापारियों को भी मोटिवेट करते थे कि तुम अपना माल हमें दे दो या हम तुम्हें हस्ताक्षर किए हुए अपने पत्र देते हैं, जिससे कि तुम्हें यहाँ पर चुंगी या जो भी कर है वो नहीं देना पड़ेगा। यानी कि वो जो दस्तखत किए हुए आ, पत्र की प्रथा थी, वो दस्तखत प्रथा को यहाँ पर उसने समाप्त किया। तो इससे दस्तखत प्रथा जब ये समाप्त हो गई है तो जो चुंगी की आय होती थी वो चुंगी की आय सीधी मिलती थी कंपनी को। सीधी वो आय किसके पास आती थी? कंपनी के पास। तो अब क्या हुआ, अगर ये दस्तखत प्रथा खत्म हो गई है तो इससे जो जनसाधारण था उसे भी एक मोटिवेशन मिला कि वो व्यापार यहाँ पर कर सकते हैं। तो उन्हें प्रत्येक व्यक्ति को यहाँ पर व्यापार करने का अधिकार मिल गया। फिर अगला जो था, नमक और अफीम के व्यापार पर, नमक और अफीम, इसके व्यापार पर नियंत्रण किया गया। क्योंकि ये जो नमक और अफीम का व्यापार था इस नमक और अफीम के व्यापार को कैसे नियंत्रित किया गया? नियंत्रित ऐसे किया गया कि इनका व्यापार ठेके पर कर दिया गया, ठेका दे दिया गया और तब उसके आधार पर नमक और अफीम का यहाँ पर व्यापार होता था। अब व्यक्तिगत व्यापार पर अंत कर दिया गया। जो कंपनी के कर्मचारी थे वो अपना व्यक्तिगत व्यापार करते थे, तो हेस्टिंग्स ने इस बात पर कठोर प्रतिबंध लगा दिया था कि कंपनी का कोई भी अधिकारी व्यक्तिगत व्यापार नहीं करेगा। तो ये यहाँ पर एक इसके द्वारा व्यवस्था की गई थी। अगला क्या था? दादनी का अंत था। दादनी एक तरीके की प्रथा थी। इसके अनुसार पहले कंपनी के कर्मचारी भारतीय कार्य का जो कारीगर होते थे, दादनी देकर उनका जो माल होता था वो सस्ते दामों में खरीद लेते थे। खरीद क्या लेते थे? उन्हें विवश करते थे कि वो अपना माल सस्ते दामों में कंपनी के अधिकारियों को बेच दें। तो इससे जो भारतीय उद्योग धंधा था, वो भारतीय उद्योग धंधा बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ और उस पर उसका विपरीत प्रभाव पड़ा। और धीरे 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 करके क्या हुआ, जो भारतीय उद्योग था, जो भारतीय उद्योग धंधे थे या भारतीय व्यापार था, वो भारतीय व्यापार धीरे धीरे पतन की ओर उन्मुख होना शुरू हो गया। तो जो भारतीय कारीगरों से अंग्रेज़ों को जो सस्ते मालों में सॉरी, सस्ते दामों में जो माल बेचा जाता था, तो वो दादनी देकर कहा जाता था आ, मतलब भारतीय कारीगरों को दादनी देकर वो उनका माल सस्ते दामों में ज़बरदस्ती जो अंग्रेज़ अधिकारी होते थे वो खरीद लेते थे। अब बात करते हैं, एक टकसाल की व्यवस्था की थी यहाँ पर। कलकत्ता में स्थापित किया गया था, ये जो सरकारी टकसाल बनाया गया था, जिसमें निश्चित मूल्य की और निश्चित आकार की मुद्राओं को ढालने की यहाँ पर व्यवस्था की गई थी। फिर कुछ व्यापारिक संधियाँ भी की गई थी। व्यापारिक संधियों की अगर हम बात करें तो व्यापार की वृद्धि के लिए इसने हेस्टिंग्स ने भूटान है, तिब्बत है, मिस्र है, इनसे व्यापारिक संधियाँ की और जिसकी वजह से व्यापार को यहाँ पर प्रोत्साहन मिला। तो बहुत अच्छे कार्य किए गए थे हेस्टिंग्स के द्वारा। तीसरी अगर हम बात करें कि जो मालगुजारी संबंधी सुधार है, वो मालगुजारी संबंधी सुधार जो किए गए थे, जो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो उन मालगुजारी व्यवस्था में जो दोष थे, जिनकी वजह से किसानों का शोषण हो रहा था, कंपनी के अधिकारी किसानों का शोषण कर रहे थे, तो वो मालगुजारी संबंधी जो सुधार किए गए थे उनके विषय में हम जान लेते हैं। पहला क्या था? भूमि का पंचवर्षीय प्रबंधन किया गया था।
भूमि का पंचवर्षीय प्रबंध। अब देखिए, भूमि का पंचवर्षीय प्रबंध जो किया गया था वो क्या था? ये था कि एक ऐसी कमेटी उसने बना ली थी जिसके द्वारा पिछले वर्षों से प्राप्त लगान के आधार पर खेतों के आकार को निश्चित किया गया और वहाँ पर पाँच वर्ष की ठेकेदारी प्रथा की शुरुआत की। इसीलिए यहाँ पर इसे कहा गया पंचवर्षीय प्रबंधन। यानी कि पहले तो उसने एक रिकॉर्ड चेक किया, लास्ट ईयर्स का रिकॉर्ड चेक करने के बाद जो खेतों के लगान हैं उनको निश्चित कर दिए। खेतों के लगान निश्चित करने के बाद पाँच साल के लिए ठेकेदारी यहाँ पर एक व्यक्ति को दे दी, जो भी व्यक्ति इच्छुक होता था। तो पाँच वर्षीय यहाँ पर ये व्यवस्था उसने शुरू की। लेकिन ये पाँच वर्षीय व्यवस्था जो थी, ठेकेदारों ने ज़्यादा धन कमाने के लिए, यानी कि जो भी एक निश्चित अवधि है, उस निश्चित अवधि में रकम को पूरा करने के लिए ठेकेदारों ने किसानों को परेशान करना शुरू कर दिया और उनका बहुत ज़्यादा शोषण किया। तो जो उसने पंचवर्षीय प्रबंधन की व्यवस्था की थी, किसानों की दशा को या मालगुजारी संबंधी चीज़ों में सुधार करने के लिए, उससे किसानों की दशा में बहुत ज़्यादा शोषण जुड़ गया था, बहुत ज़्यादा उनके लिए दयनीय स्थिति हो गई थी, क्योंकि जमींदार उन्हें मजबूर करता था ज़्यादा धन वसूल करने के लिए उनको बाध्य करता था, उनका शोषण करता था। तो ये जो पंचवर्षीय प्रबंधन था, इसके बहुत दुष्परिणाम यहाँ पर देखने को मिले। दूसरे नंबर पर बात कर देते हैं, राजस्व समिति उसने नियुक्त की थी। राजस्व समिति की अगर बात करें तो 1773 में कलेक्टर के पद को यहाँ पर समाप्त कर दिया गया और यहाँ पर लगान की वसूली के लिए एक राजस्व समिति की स्थापना की गई और इस राजस्व समिति में कंपनी के तीन सदस्य थे, काउंसिल के दो सदस्य थे और राजस्व समिति की सहायता के लिए राय रायन के पद पर एक भारतीय अधिकारी को यहाँ पर नियुक्त किया गया था। राय रायन का पद दिया गया था एक भारतीय को। तो तीन यहाँ पर अभी जैसे हमने कहा कंपनी के सदस्य थे और दो काउंसिल के यहाँ पर सदस्य थे। ठीक है, अब तीनों प्रांतों को राजस्व की दृष्टि से डिवाइड किया गया और डिवीज़न किया गया इसका छह भागों में। छह भागों में डिवीज़न कर किया गया और आ, हर भाग के लिए एक प्रांतीय समिति बनाई गई और ये प्रांतीय समिति का कार्य जिलों को, इसका जो प्रांतीय समिति थी, इस प्रांतीय समिति का कार्य था जिलों का कार्य भारतीय दीवान को सौंपा। प्रांतीय समिति का कार्य था कि आ, क्या था, जो यहाँ पर टोटल जो राजस्व आ रहा है उसकी वसूली करना और इसी संदर्भ में जैसे हमने कहा कि छह भागों में बांट दिया गया, यहाँ पर जिलों का भी निर्धारण कर दिया गया था। ये जो जिलों का काम था ये था भारतीय दीवान को दीवानों के द्वारा यहाँ पर वसूली करना। तो इसके लिए उसने यहाँ पर किसकी नियुक्ति कर दी थी? दीवान की नियुक्ति कर दी थी। लेकिन ये जो व्यवस्था इसने बनाई, ये भी फेल हो गई और 1781 में इस व्यवस्था में एक बार फिर से परिवर्तन किया गया और इस परिवर्तन के अनुसार कलकत्ता को राजधानी बनाया गया। इंपॉर्टेंट है। इस परिवर्तन के अनुसार 1781 में जब राजधानी यहाँ पर बनाया गया तो यहाँ पर नई राजस्व समिति का भी निर्माण किया गया। अब प्रांतीय समितियाँ यहाँ से हटा दी गई और ज़िले में एक अंग्रेज़ कलेक्टर की एक बार फिर से नियुक्ति कर दी गई इससे संबंधित, जो राजस्व विभाग के अध्यक्ष के रूप में यहाँ पर काम करता था। अब उसकी सहायता के लिए, यानी कि दोबारा जो ये कलेक्टर ज़िले में रखा गया है, इसकी सहायता के लिए दीवान रखा गया और एक कमिश्नर नियुक्त किया गया जिलों के लिए, जो कि इन सब पर एक कंट्रोल करता था या जो राजस्व आता था उसकी एक तरीके से देखरेख करने का या उसकी वसूली में सहायता करने का काम करता था। फिर अभी हमने पढ़ा जो अगला काम था, नवाब की पेंशन थी बत्तीस लाख रुपया, वो बत्तीस लाख रुपए से घटाकर कर दी गई, सॉरी सोलह लाख रुपया। अब 1765 की एक बार संधि के बारे में फिर से बात कर लेते हैं। 1765 की संधि में यह निर्णय किया गया था कि कंपनी नवाब को तिरपन लाख रुपया वार्षिक पेंशन देगी। ठीक है? लेकिन 1766 में क्या हो जाता है, इसे कर दिया गया 41 लाख। फिर 1769 में इसे कर दिया गया 32 लाख और जब हेस्टिंग्स आया तो इसको कर दिया गया 16 लाख। तो यहाँ पर लगातार जो नवाब है उसकी पेंशन में कमी होती गई। उधर जो शाह आलम था उसकी तो पेंशन बंद ही कर दी गई थी शाह आलम की, क्योंकि अंग्रेज़ों के संरक्षण को छोड़कर वो कहाँ चला गया था? मराठों के संरक्षण में चला गया था। तो अंग्रेज़ों का तर्क ये था कि अगर वो मराठों से संरक्षण ले रहा है तो उसे पेंशन पाने का कोई अधिकार नहीं है। तो इस तरीके से जो हेस्टिंग्स है, हेस्टिंग्स ने कंपनी की ओर से जो उसे 26 लाख रुपए की पेंशन मिल रही थी, वो पेंशन उसने यहाँ पर उसकी बंद कर दी। और इलाहाबाद और कड़ा के जो ज़िले थे, ये ज़िले दे दिए अवध के नवाब को। अवध के नवाब को ये ज़िले सौंप दिए गए। और ये ज़िले पहले किसके पास थे? शाह आलम के पास थे। तो वहाँ से उसे छीन लिया गया और उसे सौंप दिया गया अवध के नवाब को और उसे बेच दिया गया था ये पचास लाख रुपए में। ठीक है, अब न्यायिक सुधार संबंधी बात कर लेते हैं। तो न्यायिक सुधार की अगर हम बात करें तो सबसे पहला है अदालतों का संगठन किया गया। अदालतों का संगठन। देखिए, इससे संबंधित बात कर लेते हैं कि अदालतों का संगठन कैसे। देखिए, अदालतों का संगठन जो किया गया था तो हर ज़िले में एक दीवानी और एक फौजदारी अदालत बनाई गई। एक दीवानी और एक फौजदारी। तो ये हर ज़िले में अदालत यहाँ पर बनाई गई। जो दीवानी अदालत होती थी, उसे मुफस्सिल अदालत कहा जाता था। तो दीवानी अदालत का जो अध्यक्ष होता था, वो होता था कलेक्टर। और जबकि फौजदारी का जो अध्यक्ष होता था, वो या तो काजी होता था या फिर पंडित होता था। ठीक है? स्थानीय अदालतों के ऊपर भी आ, कलकत्ता में एक सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत की स्थापना की गई थी और स्थानीय अदालतों की अपीलें यहाँ पर सुनी जाती थी। दूसरा क्या था? जो न्यायाधीश बनाए गए थे उन न्यायाधीशों की वेतन की व्यवस्था की थी जिससे कि वो रिश्वत ना ले अनुचित किसी तरीके से फ़ीस ना वसूल करें इसलिए उनका वेतन यहाँ पर निर्धारित कर दिया गया था और इस चीज़ पर अंकुश लगाने का प्रयास किया गया था कि जनता से अवैध वसूली ना की जाए फ़ीस के रूप में या अन्य किसी रूप में या रिश्वत के रूप में। तीसरा, कानून का संकलन किया गया था। कानून का संकलन मीन्स हिंदू और मुस्लिम जो थे, उनसे आ, कानून का संकलन करवाया गया, जिससे कि जो निर्णय की जाए, किए जाएँ, चाहे वो मुस्लिम से संबंधित हो, चाहे हिंदू से संबंधित हो, वो निर्णय पक्षपात रहित हो सके। फिर अगली बात करें तो फौजदारों की नियुक्ति की गई थी अपराधियों को पकड़ने के लिए। हर ज़िले में एक फौजदार की नियुक्ति की गई थी और यहाँ पर न्याय संबंधी अन्य सुधार भी थे जिनको जान लेना ज़रूरी है। जैसे न्याय संबंधी सुधार अगर यहाँ पर लिखे, न्याय संबंधी सुधार। देखिए हेस्टिंग्स ने जो दो तरीके की यहाँ पर अदालतें बनाई हैं, दीवानी और फौजदारी, इन दोनों के काम अलग अलग कर दिए, इन दोनों के क्षेत्र अलग अलग कर दिए। जो दीवानी अदालत थी, दीवानी अदालत के अंतर्गत रखा संपत्ति, उत्तराधिकार, विवाह हो गया, जाति हो गया, ऋण हो गया, ब्याज हो गया, ये इन्होंने रखे इसके अंतर्गत, जिसका हेड होता था कलेक्टर। फौजदारी के अंतर्गत रखा था हत्या, डकैती, जालसाजी, झगड़े या अन्य तरीके के मामले, जिनका जो निर्णय करने का अधिकार था वो था काजी को या पंडित को। ठीक है, इसके अतिरिक्त अन्य सुधार भी इसके द्वारा किए गए थे। वो अन्य सुधार ये थे कि पुलिस विभाग का संगठन किया, यहीं पे लिख लेते हैं। पहला क्या था, जैसे पुलिस विभाग है, उस पुलिस विभाग का संगठन किया गया और हर जिले में पुलिस के लिए एक स्वतंत्र पदाधिकारी की नियुक्ति यहाँ पर की गई, यानी कि हर जिले के लिए एक पुलिस अधिकारी नियुक्त कर दिया गया, जिससे ये प्रयास हुआ कि चोरों और डाकुओं को नियंत्रित किया जा सके, उनका दमन किया जा सके और वहाँ पर जो व्यवस्था है उसे सुचारू रूप से बनाए रखा जा सके। तो इस कार्य के लिए यहाँ पर कैप्टन स्वीवार्ड को शामिल किया गया था और कैप्टन स्वीवार्ड ने बहुत बड़ा यहाँ पर सहयोग भी दिया था। तो अगर बात करें ऑल ओवर जो हेस्टिंग्स के द्वारा सुधार किए गए, वो हेस्टिंग्स के द्वारा किए गए सुधार भारतीय इतिहास में बहुत ज़्यादा वैल्यू करते हैं, क्योंकि न्यायालय की स्थापना हो गई है, बैंक की स्थापना हो गई है, अन्य बहुत सारी चीज़ों का सुधार हुआ है, किसानों के लिए उसने कार्य किया है। तो ये सुधारात्मक जो कार्य हुए, इन सुधारात्मक कार्यों का ये असर पड़ा कि आ, कंपनी की स्थिति बहुत ज़्यादा मज़बूत हो गई है हर क्षेत्र पर उसकी पकड़ बन गई है। तो इस संदर्भ में जो सर विलियम हंटर हैं विलियम हंटर ने ये कहा था कि Warren Hastings William Hunter. William Hunter ने ये कहा था कि वॉरेन हेस्टिंग्स ने उस नागरिक शासन प्रणाली की भांति नींव डाली थी जिस पर कॉर्नवालिस ने एक विशाल भवन यहाँ पर खड़ा किया था। यानी कि नींव बनाने का काम किया था हेस्टिंग्स ने। तो आज के वीडियो में हम इतनी ही बात करेंगे। अगले वीडियो में अगला क्रम जानेंगे, यानी कि हम बात करेंगे रेगुलेटिंग एक्ट की। रेगुलेटिंग एक्ट एक्ट 1773 की। हम जानेंगे उससे संबंधित महत्वपूर्ण बिंदुओं को। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप लाइक कीजिएगा, आप शेयर कीजिएगा, आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगले वीडियो में जल्दी आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।